सीखने के उदेश्य यूजर इस अध्याई में PC रखरखराओ के समबंद में क्या करें और क्या न करें के बारे में सीखेंगे PC रखरखाओ की आवशक्ता कम्प्यूटर रखरखाओ बिना किसी भी ब्रेकडाउन के एक कम्प्यूटर को ठीक से रखने की कला है PC रख रखाओ के लिए क्या करें? अब हम यह समझेंगे कि हमारे PC को कुशलता पूर्वक चलाने में मदद करने के लिए एक नियमित रूप में हमें क्या करना चाहिए? PC को अच्छी कारेशील दशा में रखने के लिए यह सब करना चाहिए? Files का Backup प्रारम से ही महतुपूर्ण Files और Programs का Backup लेते रहना चाहिए? बहरी Drives और Hardware महतुपूर्ण Files और Programs का Backup बहरी Hard Drives जैसे की चुम्बकी या Magnetic Discs, USB, Pen Drives आदी पर लेकर सुरक्षत जगमें रखने की ज़रूरत होती है माउस का रख रखाओ कोई भी माउस जब बहुत ज्यादा प्रियोग किया जाता है तो समय के साथ कम समवेदनशील हो जाता है माउस के पीछे की बॉल को नियमित रूप से खोल कर साफ करने की आवशक्ता होती है System Restore Point एक सिस्टम Restore Point सेट करने की आवशक्ता होती है जिससे रख रखाओ की दौरान एरर की स्थिती में डाटा रिकवरी हो सके यह सिस्टम टूल आप्शन में एक्सेसरीज में उपलब्ध होता है अनावशक फाइल्स तथा फोल्डर्स हटाएं अनावशक फाइल्स तथा फोल्डर्स को अपने PC से हटाएं रिसाइकल बिन को नियमित रूप से खाली करें और अस्थाई इंटरनेट फाइल्स को भी हटाएं डाटा को व्यवस्तित रखें डाटा उचत फोल्डर्स और सब फोल्डर्स बना कर व्यवस्तित धंक से रखना चाहिए जिससे स्टोरेज के लिए उपलब्द स्थान का सर्वत्तम उपयोग किया जा सके अपडेट लागू करें सॉफ्ट्वेर नियमित रूप से अपडेट किया जाने चाहिए और यह सुनिश्यत करें कि यह नियमेत रूप से अपडेट किया जा रहा है Firewall की जाच करें Firewall की Configuration सेटिंग की जाच करें और यदि सुरक्षा का स्तर बढ़ाने की आउशकता हो तो सेटिंग्स को चेंज करें Hardware Nerection करें नियमेत रूप से Cable, UPS की तरहों अपने PC के Hardware की जाच भी करें और जब जरूरत हो तो बैटरी भी बदलें इसके अलावा नियमेत रूप से अपने Screen, Keyboard को भी साफ करें PC रख रखाओ के लिए क्या न करें अब हम यह देखेंगे कि PC की सही कारेशीलता के लिए हमें क्या नहीं करना चाहिए अपने सिस्टम को अचानक से बंद न करें सिस्टम पूरी तरह से बंद करने के लिए हमेशा Shutdown option का प्रयोग करें ऐसा न करने पर यह Hard Drive दोश का कारण बन सकता है जब सिस्टम ओन हो तो Peripherals को Unplug न करें जब Computer ओन हो तो बहरी ड्राइफ को Unplug करने से Motherboard प्रभावित हो सकता है Safety Remove option का उप्योग करें लंबे समय के लिए एक ही Password का उप्योग न करें नियमित रूप से अपने सिस्टम तथा आपके द्वारा प्रयोग की जाने वाली वेबसाइट की Password बदलते रहें और सुरक्षा बनाये रखने के लिए एक मजबूत Password का उप्योग करें C Drive को अवरुध न करें Windows C Drive का उप्योग करता है ड्राइफ में Windows के लिए कम से कम 400 MB स्थान फ्री छोड़ देना चाहिए डाटा को स्टोर करने के लिए folders को अन्य ड्राइफ में बनाया जा सकता है खाना पीना सिस्टम के पास न करें मशीन पर पानी या कोई और द्रव गिरने से सिस्टम को नुकसान पहुँच सकता है अन्जानी USBs का प्रियोग न करें अन्जानी Pen Drive या USBs में वाइरस हो सकता है इसलिए उनका उपियोग असुरक्षित है अपनी समझ से बाहार बड़े-बड़े Errors को स्वयम सही करने की कोशिश न करें इससे आपके PC को और अधिक नुकसान हो सकता है Errors को हटाने के लिए तकनिकी सहाय को बुलाएं जब Power Supply on हो तो कंप्यूटर का आवरण लखो लें ऐसा करना अत्यधिक खतरनाक हो सकता है क्योंकि यह सर्किट को नुकसान पहुचा सकता है मूलभूत साउधानिया जो हमें अपने PC के सांथ लेनी चाहिए अब हम कुछ उन बातों के चर्चा करेंगे जो हमें अपने PC का प्रयोग करते हुए ध्यान में रखनी चाहिए जोंकि PC बिजली पर चलता है तो यह ध्यान देना आवश्यक है कि किसी भी कारण से विद्धुत सर्किट क्षतिगरस्थ नहीं होना चाहिए Circuit Breaker विद्धुत सर्किट को क्षतिगरस्थ होने से बचाने के लिए एक सर्किट ब्रेकर अपने घर के सर्किट के साथ स्थापित करना चाहिए ताकि पावर अवरोध के समय केवल सर्किट ब्रेकर बंद होगा और PC शॉर्ट सर्किट से बच जाएगा UPS बैकप सप्लाई देने वाला उपकरण जैसे UPS लगाना आवशक है जो अचानक पावर अवरोध की स्थिति में PC को अचानक बंद होने से बचाएगा Search Protectors अत्यदिक वोल्टेज आने की स्थिति में वोल्टेज के बढ़ने और घटने की संभावना होती है Search Protectors ऐसे उपकरण हैं जो कम्प्यूटर को वोल्टेज के जटकूं से बचाते हैं निशकर्श इस अध्याए में आपने PC रख रखाव में क्या करें और क्या न करें के बारे में विस्तार से सीखा